हेलो फेंड्स आप लोग देखे हो आपका अपना चैनल क्रीन और्गिनिक इंडिया जिसमें हम आपके लेकर आते हैं खेती से जुड़ी बहुत सारी जानकरियां तो आज हम आपके लेकर आएं कि अच्छी फसल लेनी है तो क्या जरूरी है जिपसम दस वज़े जो आपको जा कैलशियम और सलफर की आवशकता की पूर्टी करने के लिए जिपसम जरूरी है फसलों में जड़ों की सामान्य वृत्थी एवं विकास में सहायता देता है जिपसम का उव्योग फसल सरक्षन में भी किया जा सकता है क्योंकि इसमें सलफर उचित मात्रा में होता है तिलहनी फसलों में जिपसम डालने से सलफर की पूर्टी होती है जो बीच उत्पादन तथा पौधे वे तेल से आने वाली विशेश गंद के लिए मुख्यता उत्तरदाई होता है जिपसम देने से मृधा में पोशक तत्वों सामान्य तह नत्रजन, फास्पोरस, पटेशियम, कैल कैल्शियम तथा सलफर की उपलब्दता में वृत्थी हो जाती है आप लोगों को ये तो पता ही है कि नाइट्रोजन, फास्पोरस और पटेशियम किसी भी पौधे में जान डालने के लिए इन तत्वों का उप्योग बहुत होता है जिपसम कैल्शियम का एक मुख्य स्त्र इन सब के अलावा और भी इसके प्रियोग हैं जिससे कि हम जिपसम कहा सकते हैं कि हमारी फसलों के लिए ज़रूरी है जिपसम मृधा में कठोर परत बनने से रोकता है तथा मृधा में जल प्रवेश को बढ़ाता है कैल्शियम की कमी के कारण उपरी बढ़ती पत्तियों के अगर भाग का सफेध होना लिपटना तथा संकुचित होना होता है अत्ति कमी के सीती में पौधों की वृधि आवरूध हो जाती है तथा वर्धन शिखा भी सूख जाती है जोकि जिपसम डालने से ही पूरी की जा स सकती है जिपसम एक अच्छा भू सुधारक है यह क्षारिय भूमी को सुधारनी का कारे करता है जिपसम अमलियम रिदा में अलमियम के हाने कारेक प्रभाव को कम करता है जिपसम कापयोग फसलों में अधिक उपच तथा उनकी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए किया जाता पुछ राजाय सरकारे किसानों को फ्री में या सबसेड़ी पर जिपसम उपलब्द करवाती है। लेकिन हमें जिपसम का संतुलित प्रयोग करना है। तो ये थे जिपसन के फायदे, थैंक्स फर वाचिंग ग्रीन और्गैनिक इंडिया